आप अपना वज़न बहुत आसानी से 30 दिन के अंदर अंदर कम से कम 5 से 6 किलो घटा सकते हैं। आप देखें इन दोनों इमेजेस को कि ये पहले क्या इनका वेट रहा होगा और अभी जब इन्होंने 30 दिन तक वेट रिडक्शन रिजीम फॉलो किया तो इनका वेट कितनी जल्दी से घट गया। अगर आप भी अपने वज़न को, वेट को लेके, ओबेसिटी को लेके परेशान हैं तो इस वीडियो को आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे बिना एक्सरसाइज किए, बिना बहुत ज़्यादा डाइट में मॉडिफिकेशन किए, किस तरीके से आप सिर्फ 30 दिन के अंदर आसानी से 5 से 7 किलो वज़न घटा सकते हैं, जिसमें आपको कुछ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको सिर्फ दो चीज़ें करने की ज़रूरत है। मैं बहुत लंबी वीडियो नहीं बनाने वाला हूं और सिर्फ दो सिंपल स्टेप से आप अपने वज़न को बहुत आसानी से घटा सकते हैं। पहला होगा दोस्तों intermittent fasting और दूसरा खाने का चुनाव, वो भी आपकी मर्जी का खाना जो आप चुन सकते हो। इसके लिए आपको करने की क्या ज़रूरत है कि आपको सुबह में बहुत अच्छा भोजन करना है, नाश्ता बहुत अच्छे से करना है, दोपहर का खाना भी आपको बहुत अच्छे से खाना है। उसके बाद आपको रात को बहुत ही लिमिटेड सिंपल कुछ सब्जियों का जूस, फलों का जूस या स्मूदी इस्तेमाल करना है, उसके अलावा कुछ नहीं खाना है। तो नियम यह होगा कि आप दोपहर 1 बजे के बाद फिर कुछ नहीं खाएंगे, अगले दिन सुबह आप फिर 7 से 8 के बीच में ही खाएंगे। तो पहला तो ये नियम आपको अपनाना ही पड़ेगा। अब आपको भोजन कैसे चूज़ करना है उसके लिए देखिए, आपको सिंपली जब आप सुबह का अपना भोजन करते हैं तो उस भोजन में आपको लेने चाहिए स्प्राउट्स। उस भोजन में नाश्ते में आपको लेना चाहिए कम से कम एक सब्जी, जैसे आप चुकंदर ले सकते हैं, आप गाजर ले सकते हैं, आप मूली ले सकते हैं, आप खीरा ले सकते हैं, आप ककड़ी ले सकते हैं। इस तरह की आप सब्जियां ले सकते हैं अपने नाश्ते में। आप दूध बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, चिया सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह का आप भोजन नाश्ते में लगातार लेंगे। ग्रीन टी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम लंच की। लंच में जो भी आपका भोजन आप करें, सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा को ज़्यादा नहीं रखना है, मीठा ना के बराबर उसमें रखना है। अगर आपको मिठास का मन भी होगा तो आप फलों से वो मिठास ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको सब्जियों का इस्तेमाल करना होगा इस समय पे। और उसके अलावा तो आप कोई चपाती खा सकते हैं, आप दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ में 2 सब्जियां या 3 सब्जियां इस्तेमाल करें तो ये आपके लिए बेहतर होगा। आप इसमें पेट भर के खाना खाएं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। शाम होते होते आप 4 बजे के आसपास एक ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके अलावा आप कोई जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ासतौर से गाजर का जूस होगा या आप गुआवा जूस इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई एक साबुत फल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं लेंगे। और रात के समय आप एक स्मूदी ले सकते हैं, वो भी 8 बजे से पहले पहले। स्मूदी बनाने के लिए आपको कोशिश करें कि जो भी बेस है वो नेचुरल हो, जैसे कोकोनट ऑयल इसका पानी ले सकते हैं या आप सादा अपना जो पीने का पानी है वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
या उसके अलावा किसी फ्रूट का जूस ले सकते हैं जो ज़्यादा मीठा ना हो। उसके अलावा आप कुछ सब्जियां जैसे गाजर है, मूली है, चुकंदर है, खीरा है, ककड़ी है, गोभी है, पालक है, इस तरह की चीज़ों को या फ्रूट्स उसमें मिला सकते हैं। जैसे मिठास के तौर पर आप केला ले सकते हैं, एप्पल ले सकते हैं, चीकू डाल सकते हैं, खजूर डाल सकते हैं। तो इनमें से आप चूज़ कर लें अपनी पसंद के हिसाब से, सबको एक साथ नहीं मिलाना है, आप कोई दो या तीन आइटम चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आप उस पर थोड़ा और टेस्ट के लिए सिनेमन पाउडर डाल सकते हैं, अदरक का जूस इस्तेमाल कर सकते हैं, लेमन यूज़ कर सकते हैं साथ में इसको, सो that आपको स्वाद बना रहे। और इसके बाद आप एक स्मूदी, एक गिलास सिर्फ आप रात को आठ बजे सोने से पहले ले लेंगे। कोशिश करें जल्दी सो जाएं, पानी ज़्यादा पिएं और फैट बहुत ज़्यादा चिकना भोजन बिल्कुल भी ना करें। अगर आपने ये नियम 30 दिन फॉलो कर लिया तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 30 दिन में आप बड़े आराम से 7 से 8 किलो वज़न घटा लेंगे, उस तरीके से जो मैंने आपको एग्जाम्पल शुरू में दिया था, क्योंकि इन्होंने यही डाइट रिजीम फॉलो किया है और ये रियल पिक्चर है, इसको मैंने कहीं से डाउनलोड नहीं किया है, ये मेरे सामने का केस है जिसको मैंने खुद देखा है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको आजमाएं, आपका वेट ज़्यादा है तो इस रेमेडी को ज़रूर अपनाएं और अगर आपको जब रिजल्ट मिले तब आके आप कमेंट करके बताएं। तब वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें। मुझे उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.